हेलो बच्चों, आज हम क्लास ट्वेल्थ का एक टॉपिक लेके चल रहे हैं, गॉस थ्योरम। ठीक है, देखिए गॉस थ्योरम बताने के पहले जरा थोड़ा इसके बैकग्राउंड में जाना पड़ेगा कि इस कंसेप्ट को समझने के लिए किन किन टॉपिक्स को समझना पड़ेगा। ठीक है, सबसे पहली चीज तो आपको थोड़ा सा इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में जानना पड़ेगा, वैद्युत क्षेत्र के बारे में जानना पड़ेगा। आप जानते हैं कि आपको बताया गया है कि इलेक्ट्रिक जो फील्ड होता है, हर चार्ज के चारों ओर एक फील्ड होता है, एक क्षेत्र होता है, और उस फील्ड में अगर कोई दूसरा टेस्ट चार्ज ले जाया जाता है तो उस पर फोर्स लगता है। ठीक है, फील्ड के बारे में बताया गया कि फील्ड इस प्रकार से लाइंस के बारे में बताया गया कि फील्ड ऐसे लाइंस होती हैं अलग अलग, इनकी अपनी डायरेक्शन होती है। ये खैर जब यूज होगा तब हम बात करेंगे। इसके बाद एक मेन आता है area vector. एरिया क्या चीज होती है, एरिया कैसी क्वांटिटी है, area vector. अब आपको अजीब लग रहा होगा कि भाई area vector, एरिया तो भाई आपने बहुत पढ़े हैं, सिलेंडर का एरिया, क्यूबाइड का एरिया, क्यूब का एरिया, ये तो स्केलर क्वांटिटी लग रही है। जी नहीं, area vector क्वांटिटी होती है। कैसे इसको निकाला जाता है समझिएगा, कैसे vector क्वांटिटी होती है। आपको याद होगा कि आपने एरिया ऑफ पैरेललोग्राम पढ़ा है कि कोई पैरेललोग्राम अगर है उसका एरिया क्या होता है, अगर एक साइड उसकी ए है और एक साइड उसकी बी है तो पैरेललोग्राम का एरिया ए क्रॉस बी आपने पढ़ा है। और क्रॉस प्रोडक्ट कैसा होता है, vector क्वांटिटी होता है। तो area is a vector quantity. पहली बात तो area vector क्वांटिटी होती है। ठीक है, अब उसकी डायरेक्शन क्या होती है, तो आपको क्रॉस प्रोडक्ट में पढ़ाया गया है कि अगर ए क्रॉस बी है तो ये mod A mod B sine theta into N cap. N cap क्या होता है, ये एक यूनिट vector है, इकाई सदिश है जो ए और बी दोनों के परपेंडिकुलर होता है। ठीक है, यानी कि इसके एरिया का डायरेक्शन वही होगा जो डायरेक्शन, वो डायरेक्शन दोनों ए और बी दोनों के परपेंडिकुलर होगा। अब डायरेक्शन निकालने के लिए आपको क्या बताया गया था कि भाई एक लेफ्ट अपना जो है राइट हैंड लीजिए, राइट हैंड के ए की डायरेक्शन में अपने हथेली को रखिए, ठीक है, और बी की डायरेक्शन में अपनी उंगली मोड़िए, और जिधर ये अंगूठा होगा वो डायरेक्शन किसकी होगी, that will be the direction of the resultant. वो उसका जो रिजल्टेंट होगा, जो इसका रिजल्टेंट यानी एरिया होगा, वो उसी डायरेक्शन होगी। यानी अगर मैं ए की तरफ इस प्रकार से अपनी हथेली रखता हूं, ठीक है, ए ये हो गया जाकर के, और बी इधर है। अब ऐसे तो हाथ मोड़ नहीं सकते, तो हम ए को ऐसे रख देते हैं और बी की तरफ, अब इसको कैसे, बी को ऐसे दिखा दीजिए, चलिए ऐसे दिखाइए। तो ए की तरफ हमने हथेली किया और बी की तरफ ऐसे उंगली मोड़ी, तो एरिया किधर आ रहा है, इस सरफेस के परपेंडिकुलर बाहर की तरफ। ठीक है, वैसे यही vector लिया जाएगा क्योंकि जहां पर इसका हेड है खत्म है, यहां से इसकी टेल स्टार्ट है। तो area vector क्या होता है, इस सरफेस के परपेंडिकुलर होगा। तो एरिया क्या होता है, एक vector क्वांटिटी होती है जिसकी डायरेक्शन क्या होती है, किसी सरफेस के परपेंडिकुलर। तो पहली बात ये आपके दिमाग में आ गया कि area is a vector quantity, direction the perpendicular to any surface. अगर मैं इस अपने हथेली का एरिया निकालता हूं तो एरिया तो इसका जो भी होगा 50 60 जो भी होगा, लेकिन इसकी डायरेक्शन क्या होगी, इस हथेली के परपेंडिकुलर। ठीक है, तो हम इसको निकालेंगे कैसे, लिखेंगे कैसे, देखिए आप, क्योंकि बहुत ज्यादा हमको ए क्रॉस बी ये सब नहीं निकालना है, हमको इसका इस्तेमाल करना है। तो जैसे हम कोई ये सरफेस ले लें, ये सरफेस ले लें और हम कहें इसका एरिया ए है, तो A means the quantity, the value, the magnitude of this surface is A, area का भी है, और ये इसका area vector है ए vector. ठीक है, तो अगर मैं यूनिट vector ए कैप मान लेता हूं तो हमने पढ़ा है कि यूनिट vector क्या होता है, A cap is equal to area vector divided by its magnitude. किसी भी vector को उसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दीजिए तो आपको area vector मिल जाएगा। तो area vector की वैल्यू क्या होगी, यूनिट vector मिल जाएगा A mod into A cap. तो इस प्रकार से हम area vector निकालेंगे। इसका कोई इस्तेमाल यहां गॉस थ्योरम में नहीं होगा, मेन area vector का होगा कि area is a vector quantity जिसकी डायरेक्शन क्या होती है, इस सरफेस के परपेंडिकुलर। ठीक है, तो ये तो हो गया area vector. इसके बाद एक वर्ड आएगा यहां पर solid angle. थोड़ा सा अपने आप को रिवर्स गियर डालिए दिमाग में और पहुंच चलते हैं 11th क्लास में। पहुंच गए, ठीक, अच्छी बात है। वहां से फिर वापस आएंगे। 11th क्लास में आपको फंडामेंटल यूनिट्स पढ़ाई गई थी। आपसे कहा गया था भाई लेंथ है, मास है, टाइम है, टेम्परेचर है, ल्यूमिनस इंटेंसिटी है, इलेक्ट्रिक करंट है, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस है। ये सात क्वांटिटी जो फिजिकल क्वांटिटी थी, they are known as fundamental quantities. ठीक है, इसके बाद दो क्वांटिटी बताई गई थी जिनको सप्लीमेंट्री कहते थे। सप्लीमेंट्री यूनिट थी रेडियन और steradian, angle and solid angle. Angle क्या होता है, कोई भी सर्कल, मैं सर्कल की बात कर रहा हूं, स्फीयर की बात नहीं कर रहा हूं, एक छल्ला सर्कल होता है, एक बॉल स्फीयर होता है। ठीक है, कोई भी सर्कल का कोई भी आर्क, ये चाप जो होता है, सेंटर पे जो एंगल सबटेंड करता है इसको एंगल कहते हैं, और एंगल का फार्मूला होता है आर्क अपान रेडियस, चाप बटे त्रिज्या। मैं बहुत बेसिक से लेकर के चल रहा हूं कि solid angle भी समझ में आ जाए आपको, क्योंकि इसका इस्तेमाल होना है। Arc is what? Arc is a length. Radius is what? Radius is a length. Unit, arc की यूनिट मीटर, रेडियस की unit metre, metre upon metre cancel out. तो एंगल की कोई भी यूनिट नहीं होती है, लेकिन एक सप्लीमेंट्री यूनिट इसको दी गई थी रेडियन।
तो रेडियन एक सप्लीमेंट्री यूनिट है, तो जो भी इस फार्मूले से एंगल निकलता है उसकी यूनिट क्या होती है, रेडियन होती है। तो ये तो हो गया एंगल जो आपको पढ़ाया गया आपको, ठीक है। इसके बाद एक आता है solid angle, जिसकी हम यहां भी बात करेंगे। देखो solid angle क्या होता है। Solid angle, हमने कहा कि आर्क का कोई भी पार्ट है, कोई भी सर्कल का आर्क है, वो सेंटर पे जो एंगल सबटेंड करे उसको हम कहते हैं एंगल। Solid angle क्या होता है? अगर आप एक स्फीयर ले लीजिए, मान लिया आपने एक फुटबॉल ले लिया, ठीक है, तो वो फुटबॉल में देखा होगा बहुत छोटे छोटे पैचेस होते हैं, ठीक है। तो आपने एक बॉल ले लिया, ये मान लिया एक फुटबॉल है, ठीक है, इसका ये सेंटर है, इसका एक छोटा सा पैच है, ये ये पैच जो छोटा सा है, ये सेंटर पे जितना एंगल सबटेंड करेगा उसको हम कहेंगे solid angle. इसको लिखेंगे ओमेगा से। अब चूंकि स्मॉल एंगल है इसलिए डेल्टा ओमेगा, और इसका फॉर्मूला होता है delta A upon R square, ये आर है, ठीक है। अगर इसका एरिया हम डेल्टा ए ले लेते हैं, चूंकि डेल्टा ए इज एरिया और एरिया की unit metre square, R is a distance length, R square unit क्या होगी, मीटर स्क्वायर, तो इसकी भी कोई यूनिट नहीं होती है, तो इसको भी एक सप्लीमेंट्री यूनिट दी गई थी स्टेरेडियन, ये स्टेरेडियन होता है। तो हम इसी solid angle के बारे में यहां बात करने जा रहे हैं, ठीक है। थोड़ा डिटेल में बात करनी है, इसलिए मैंने जनरल कॉन्सेप्ट बता दिया जो आप इलेवेंथ में पढ़ चुके हैं, ठीक है। अब बात करने जा रहे हैं, पहले हमने area vector के बारे में बात की, अब हम बात करने जा रहे हैं solid angle के बारे में। Solid angle नाम से लग रहा है सॉलिड, कोई थ्री डायमेंशनल फिगर है, कोई भी बॉडी है, वो बॉडी किसी पॉइंट पर जितना एंगल सबटेंड करती है उसको solid angle कहते हैं। मतलब जैसे मान लिया हमारे पास ये एक डस्टर रखा हुआ है, अगर ये कह दें ये हमारी आंख पे कितना एंगल सबटेंड करता है, तो एक्चुअली में हमको इसको नॉर्मली ऐसे रखना पड़ेगा अपने सामने। पहली बात, इसके हर एक पॉइंट से चारों तरफ से हमें ऐसे लाइंस खींचनी पड़ेंगी, ठीक है, और वो लाइंस ऐसे निकल के आएंगी और यहां पे आकर के मिल जाएंगी। तो ये जो एंगल बनेगा पूरा हमारी आंख पे, पूरा घेरा ऐसे, ये solid angle है, ठीक है। तो अगर कोई सरफेस किसी पॉइंट से नॉर्मली, ये पॉइंट है, ये एक सरफेस है, किसी पॉइंट से नॉर्मली रखा हुआ है ऐसी, ठीक है, कितने डिस्टेंस पर, आर डिस्टेंस पर, और ये एंगल ये सबटेंड कर रहा है। एक्चुअली में हमने दो पॉइंट दिखा दिए, उसके एंड पॉइंट से मिला दिया, वरना चारों तरफ से उसकी लाइंस खींचेंगे, यहां से यहां से यहां से बहुत सारी लाइंस खींच के ऐसे आएंगी।
जैसे आपने देखा होगा वो जो भेलपूरी बेचने वाला वो चलता है एक बहुत बड़ा सा एक तसला लेकर के, तो उसका एक स्टैंड होता है, कोनिकल स्टैंड टाइप का होता है, ठीक है, ऐसे वो ऐसे कोन टाइप का बना होता है, ऐसे होता ना, तो ऐसे बहुत सारी लाइंस आएंगी, वो यहाँ जो एंगल सबटेंड करेंगी डेल्टा ओमेगा, तो ये डेल्टा ओमेगा क्या कहलाएगा, solid angle. इसका फॉर्मूला क्या होगा, delta A upon R square. इसका एरिया क्या है, डेल्टा ए, और ये जो सरफेस है वो इस पॉइंट के नॉर्मली रखा हुआ है, ठीक है। इसका यूनिट क्या होता है, स्टेरेडियन, स्टेरेडियन। जैसे अभी हम बात कर रहे थे कि स्फीयर की बात कर रहे थे, स्फीयर का हमने छोटा सा पार्ट लिया था और हमने कहा एक छोटा सा पार्ट जो होता है वो जितना एंगल सबटेंड करता है उसको क्या कहते हैं, solid angle. तो delta omega is equal to delta A upon R square. इसकी यूनिट हमने क्या बताई थी, स्टेरेडियन, ठीक है। अब इसका टोटल, ये तो solid angle subtended by a small part है। अगर हम बात करें फॉर होल स्फीयर की, इसको फिलहाल भूल जाइए, किनारे कर दीजिए, इधर देखिए फॉर होल स्फीयर, पहले इसको डिटेल देख लीजिएगा। फॉर होल स्फीयर, अगर पूरे स्फीयर के बारे में बात करें, पूरे इस, अ, गोले के बारे में बात करें, तो पूरे स्फीयर का जो एरिया होता है वो कितना होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. पड़ा होगा एरिया ऑफ द स्फीयर. तो डेल्टा ओमेगा को ओमेगा कर दो तो four pi R square upon R square is equal to four pi. यानी किसी सरफेस के द्वारा, पूरे सरफेस के द्वारा, पूरे स्फीयर के द्वारा सेंटर पे जो solid angle बनता है वो कितना होता है, फोर पाई होता है, ठीक है। जब कोई स्फीयर हम कहीं लेंगे और हम कहेंगे ये पूरा का पूरा स्फीयर सेंटर पे कितना एंगल सबटेंड कर रहा है, हम मान हमारे चारों तरफ कोई एक स्फीयर है, उस बॉल के अंदर हम बैठे हुए हैं, पूरा बॉल हमारे आंख पे कितना एंगल बना रहा है, तो दैट विल बी फोर पाई। अब यहां पे आइए, अगर कोई सरफेस मान लिया, कोई सरफेस हमसे आर डिस्टेंस पे रखा हुआ है, इस प्रकार से रखा हुआ है सरफेस आर डिस्टेंस पे नॉर्मली रखा हुआ है, तो ये हमारी आंख पे कितना एंगल सबटेंड करता है, मैं इसके अंदर नहीं हूं, नॉर्मली रखा हुआ है, तो क्या करेंगे, इसके चारों तरफ से, इसके चारों तरफ से ऐसे हम लाइंस खींचेंगे, अपनी आंख पे ऐसे मिलाएंगे, ये डेल्टा ओमेगा है, इसका फॉर्मूला क्या होगा, delta A upon R square, ठीक है। दूसरा फॉर्मूला देखिए, अगर ये सरफेस नॉर्मली न रख के, ऐसे नॉर्मली रखा हुआ है, नॉर्मली न रख के कुछ टेढ़ा ऐसे रख दिया जाए तब क्या होगा, वो देखिए जरा समझिएगा क्या लफड़ा है यहां पर। देखिए, if surface makes angle theta with the normal, जैसे ये सरफेस नॉर्मली रखा था आपके आंख से, ऐसे नॉर्मल रखा था, ये नॉर्मल था आर डिस्टेंस पर, अब ये सरफेस मान लिया नॉर्मल नहीं रखा गया, ये थीटा एंगल बनाते हुए, यानी ये जो नॉर्मल है वो ऐसे चला गया, थीटा एंगल बनाते हुए रखा आपकी आंख से आर डिस्टेंस पर, तब ये कितना एंगल सबटेंड करेगा, ये तब तब करेगा delta omega is equal to delta A cos theta upon R square. यानी इफ ये इसमें क्या है, सरफेस इज प्लेस्ड, यानी सरफेस जो है इज प्लेस्ड नॉर्मल, थोड़ा सा इसको लैंग्वेज ऊपर लिख लीजिए, surface is placed normally to point O, ये पॉइंट ओ से नॉर्मली रखा हुआ है, नॉर्मल है ये, ठीक है। यानी इस सरफेस का जो परपेंडिकुलर होगा वो इस लाइन के पैरेलल है। और इसमें क्या है कि surface is making angle theta, making angle theta with normal, with normal. जरा इस फार्मूले को दोबारा और समझिएगा, थोड़ा सा डिटेल में हम इसको बताएंगे, जरा समझिएगा इसको, अभी समझ में आ जाएगा आपको। देखिए ध्यान से, अगर मैं हम, अगर हम एक सरफेस ऐसे ले लें, ये एक सरफेस है, एक बुक आपकी है, ठीक है, और हम इस बुक को कहें कि यहां पर कितना एंगल सबटेंड कर रही है, तो आप इसके एंड पॉइंट से एक लाइन ऐसे खींचेंगे और आप कहेंगे ये डेल्टा ओमेगा सबटेंड कर रही है, और डेल्टा ओमेगा की वैल्यू क्या होगी, delta A upon R square, ये इसका नॉर्मल दूरी है, कह सकते हैं। अब जरा समझिए, अगर यही बुक, यानी अभी ये बुक आपके बिल्कुल नॉर्मली ऐसे रखी हुई है ऐसे, अब यही बुक थोड़ा सा टेढ़ी करके हमने रख दिया, हमने इस बुक को ऐसे रख दिया, ऐसे रख दिया, अब बहुत अच्छा फिगर नहीं बन पाएगा। अब बताइए क्या ये पूरी बुक आपकी आंख पर सेम एंगल बना रही है? नहीं बना रही है। तो अब कितना एंगल बना रही है? एक्चुअली में ये डेल्टा ए था और ये यहां से कितना एंगल बना रहा है, थीटा, ठीक है। तो अब डेल्टा ए का ये जो कंपोनेंट होगा वो क्या होगा, डेल्टा ए कॉस थीटा। यानी अब आप डेल्टा ए की जगह क्या लिखेंगे, डेल्टा ए कॉस थीटा। तो अब डेल्टा ओमेगा क्या हो जाएगा, delta A cos theta upon R square. तो अगर कोई सरफेस, डेल्टा ए कहिए या ए कहिए, आप ए कह दीजिए, अगर कोई सरफेस नॉर्मली किसी पॉइंट के रखा होता है तो solid angle A upon R square होता है। अगर नॉर्मल से थीटा एंगल बनाते हुए रखा हुआ है ऐसे, भाई देखो ये नॉर्मल है, ये, ये पॉइंट है, नॉर्मल है, ठीक है। अब जैसे जितने एंगल से सरफेस घूमेगा उतने एंगल से नॉर्मल भी घूमता जाएगा, नहीं घूमता जाएगा, तो ये एरिया हो जाएगा डेल्टा ए कॉस थीटा, ठीक है। तो ये हम यूज करेंगे गॉस थ्योरम में, इसलिए इस कंसेप्ट को हम बता रहे हैं। बहुत अंदर इसके नहीं जाएंगे क्योंकि बहुत इसके अंदर जा जा करके हम एरिया में ही घुस जाए तो बड़ा कंफ्यूजन हो जाता है स्टूडेंट को कि क्या एरिया इतनी पढ़नी है, जितनी जरूरत है उतना हम आपको बता रहे हैं।
अब हम बात करने जा रहे हैं Electric Flux की। ये बहुत कंसेप्चुअल है, बहुत ध्यान से समझिएगा, इसका यूज होना है अभी आगे। Electric Flux के बारे में बात कर रहे हैं। देखिए Electric Flux क्या होता है, पहले तो फ्लक्स क्या होता है। Electric Flux, Electric Flux, वैद्युत फ्लक्स, इसको हिंदी में भी फ्लक्स ही बोलते हैं, वैद्युत फ्लक्स। जरा समझिएगा, आपको पढ़ाया गया है कि भाई वैद्युत लाइंस होती हैं, वैद्युत लाइंस होती हैं, तो यानी कि अगर कोई भी सरफेस है किसी वैद्युत क्षेत्र में रख दिया जाए तो क्या होगा, उसके अंदर से वैद्युत लाइंस गुजरेंगी? नहीं गुजरेंगी। तो जितनी वैद्युत लाइंस इस सरफेस से गुजर रही हैं वो इस सरफेस से गुजरने वाला Electric Flux है। जितनी इलेक्ट्रिक लाइंस इस सरफेस से गुजर रही हैं, जरा समझिएगा, जितनी इलेक्ट्रिक लाइंस इस सरफेस से गुजर रही हैं वो इसका Electric Flux होगा। ठीक, पहली चीज। जैसे मान लिया कोई मुंह खोले ऐसे और झाड़ू ले लीजिए, जो नहीं सींक वाली होती है, तारों वाली ऐसे सींक होती है, उसके मुंह में गुजर दीजिए तो आठ दस बीस लाइनें उस जो झाड़ू की सीखें होंगी वो उसके मुंह में जाएंगी, तो वही झाड़ू फ्लक्स है, उसी फ्लक्स के बारे में हम बात कर रहे हैं। अब वो अपना मुंह बहुत बड़ा सुरसा ऐसा फैला ले, और बड़ा और बड़ा, तो क्या होगा, झाड़ू की जो सींक है और ज्यादा उसके अंदर जाएंगी, तो यानी जितना ज्यादा एरिया बढ़ेगा उतना ज्यादा फ्लक्स बढ़ेगा। तो यानी Electric Flux किस पर डिपेंड करता है, इसकी एरिया पर डिपेंड करता है, पहली बात। दूसरी चीज ये भी हो सकता है कि झाड़ू जो आपकी है बहुत ही बिल्कुल ठस बनी हुई है, बहुत सारी सींकें एक जगह बनी है, तो ज्यादा सींकें उसमें जाएंगी, ठीक है। यानी अगर इलेक्ट्रिक लाइंस बहुत सारी हैं, उसकी इंटेंसिटी बहुत ज्यादा है, तो ज्यादा लाइंस इससे गुजरेंगी। भले एरिया कम हो, मान लिया ये छोटा सा एरिया है, इसको इलेक्ट्रिक फील्ड में हमने रख दिया और इलेक्ट्रिक लाइंस बहुत सारी घनी सौ लाइनें ऐसे निकल रही हैं, तो सौ लाइनें यहां से गुजरेंगी, नहीं गुजरेंगी। और एरिया बढ़ा दिया तो हजार लाइनें गुजरेंगी। लेकिन मान लिया जो इलेक्ट्रिक लाइंस है वो बीस है, तो इतना बड़ा एरिया होगा तभी बीस ही निकलेंगी। तो Electric Flux दो बात पर डिपेंड करता है, एक इसकी एरिया पर डिपेंड करता है और दूसरा जो इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी होती है उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो मान लिया ये इलेक्ट्रिक लाइंस ऐसे गुजर रही हैं, कैसे भी हो सकती है, ये इलेक्ट्रिक लाइंस इससे गुजर रही हैं, कुछ इसके अंदर से गई, कुछ ऐसे बाहर निकल गई होंगी, ये इलेक्ट्रिक लाइंस इससे गुजर रही हैं इस प्रकार से, और ये कोई भी एक छोटा सा मैंने इसका एक एरिया एलिमेंट ले लिया और ये area vector है डीएस या डीए मान लीजिए, जो इलेक्ट्रिक फील्ड से थीटा एंगल बना रहा है, ठीक है। तो Electric Flux जो होता है, Electric Flux किससे? Passing through small area element, passing through small area element ds. तो इसको हम डी फाई ई लिखेंगे, फ्लक्स को फाई से डिनोट करेंगे। पहली चीज, चूंकि यहां पर इलेक्ट्रिक लाइंस भी होंगी, आगे चल के मैग्नेटिक लाइंस भी होंगी, तो इलेक्ट्रिक के लिए हम यहां इस्तेमाल करेंगे ई। तो डी फाई ई होता है ई डॉट डी एस, इसका दोनों का डॉट प्रोडक्ट होगा, यानी E D S cos theta. ये electric flux का फार्मूला होगा इस छोटे से सरफेस से गुजरने वाला। अब क्योंकि पूरे सरफेस का एरिया आप क्या मान के चल रहे हो, ए, तो हम निकालेंगे electric flux through the entire surface. तो इसका सिग्मा लगा दीजिए, जिसको कि मैथमेटिक्स की भाषा में हम क्या कहते हैं, इंटीग्रेशन। तो electric flux through entire surface, through entire surface, पूरे सरफेस से गुजरने वाला electric flux, तो फाई ई, तो इसको आप इंटीग्रेट कर दीजिए E D S cos theta, और यहां पर ए बना दीजिए, इसका मतलब सरफेस इंटीग्रल होता है। ठीक है, अगर आप इस प्रकार से इंटीग्रल में एल बना देते हैं, इसको लाइन इंटीग्रल कहते हैं, इसको आप ए बना देते हैं तो इसको सरफेस इंटीग्रल कहते हैं, इसको आप वी बना देते हैं तो इसको वॉल्यूम इंटीग्रल कहते हैं। यानी ये इसका मतलब समझ लीजिएगा, मान लिया आप किसी भी तार को चार्ज देते हैं और तार बहुत लंबा है, तो पूरे लंबाई के तार, लंबाई में हम चार्ज को नहीं काउंट कर सकते, हम पूरे तार में कहां से नापते फिरेंगे, तो हम एक छोटे से लेंथ में चार्ज निकाल लेंगे डी क्यू, ठीक है, छोटे से लेंथ में, और जब टोटल चार्ज निकालने को आएगा तो उसको इंटीग्रेट कर देंगे, और कौन सा इंटीग्रल होगा, लंबाई के अलावा, तो यहां एल लिख देंगे, उसको लाइन इंटीग्रल कहते हैं। समझ में आ गई बात। दूसरी बात, हमने एक सरफेस ले लिया, ये रेक्टेंगुलर सरफेस ले लिया, बहुत बड़ा सा सरफेस है, हमने उसको चार्ज दे दिया, पूरे सरफेस पे बहुत बड़ा एरिया है, उस पूरे सरफेस में चार्ज फैल गया। अब उस चार्ज को मेजर करना है तो हम एक छोटा सा एरिया ले लेंगे, हम कहेंगे इस एरिया का चार्ज कितना है, डी क्यू। जो भी निकालना होगा, चार्ज निकालना है तो डी क्यू लिखेंगे, करंट निकालना है तो डी आई लिखेंगे, तो जो भी उस छोटी सी पोर्शन में हमको निकाला वो निकाल लेंगे, और बाद में टोटल सरफेस के निकालने के लिए हम उसको सरफेस इंटीग्रल कर देंगे। अब मान लिया एक सॉलिड है, उसका बहुत भयंकर वॉल्यूम है और हमने टोटल चार्ज उसको दे रखा है और चार्ज पूरे वॉल्यूम में फैल गया है और हम उसको निकाल नहीं पा रहे, तो हम क्या करेंगे, छोटे से वॉल्यूम का चार्ज निकालेंगे डी क्यू और बाद में उसको वॉल्यूम इंटीग्रल कर देंगे।
अब मान लिया सरफेस क्लोज है, बंद है, उसके अंदर कोई चार्ज रखा हुआ है, तो हम उसको क्लोज इंटीग्रल कहेंगे। तो ये तीन प्रकार के, चार प्रकार के इंटीग्रल यूज किए जाएंगे, line integral, surface integral, volume integral, close integral. ठीक है, ये है एक्चुअली इंटीग्रल ही, ठीक है, लेकिन इसको लिखने का जो तरीका है वो ये है। तो इसको कहेंगे सरफेस इंटीग्रल। तो इंटीग्रल हो किसका रहा है? जो स्मॉल पोर्शन था जिसका आपने सिग्मा लगाया है, स्मॉल एरिया आपने लिया है, इसका सिग्मा लगाया है, तो आप टोटल जब सरफेस निकालेंगे तो ई कॉस थीटा चूंकि यहां फिक्स है, केवल इंटीग्रल किसका होगा, डीएस का, और पूरा एरिया आपने इसका क्या माना है, ए, तो आएगा E A cos theta, E A cos theta. तो ये फ्लक्स का फॉर्मूला होता है ई ए कॉस थीटा। ये है आपका Electric Flux. ठीक है, अब जरा एक बात और यहां समझिएगा, क्योंकि Electric Flux ही यहां पर मेन जो थीटा है, फ्लक्स है, इलेक्ट्रिक फील्ड है, एरिया है, यही आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेगा बार-बार, न्यूमेरिकल में भी और प्रूफ में भी। देखिए, अगर कोई सरफेस क्लोज है, मान लिया, मान लिया कोई इस प्रकार से क्लोज सरफेस ऐसे है मान लिया, ठीक है, और इससे Electric Flux पास हो रहा है, अभी क्लोज ही बनाया था, वो सरफेस हो सकता है वो एक शीट हो ऐसे, ये शीट हो सकती है वो। अगर क्लोज सरफेस है तो एक नोट लिख लीजिएगा, if surface is closed, if surface is closed then the total electric flux, total electric flux passing through whole surface, passing through whole surface, whole surface phi E। तो फार्मूला वही होगा E dot D E D S cos theta, केवल इसको हम क्या करेंगे, क्लोज इंटीग्रल कर देंगे या एक सर्कल बना देंगे, यानी क्लोज हो गया, तो E cos theta बाहर हो जाएगा, तो फार्मूला वही आएगा E A cos theta, लेकिन यहां क्लोज इंटीग्रल लगाना पड़ेगा। जो भी सरफेस होगा उसका होल एरिया आप लिख देंगे, मान लिया वो आपका स्फेयर है तो फोर पाई आर स्क्वायर लिख देंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से हम यूज करेंगे। अब एक नोट अपने जानने के लिए समझ लीजिएगा, उसको लिखने की जरूरत नहीं है। कभी-कभी क्या होता है, एक ऐसा सरफेस हो जाता है जिसकी एरिया इरेगुलर होती है, मतलब पूरे, पूरी बॉडी का सरफेस एक जैसा नहीं होता, उसकी एरिया चेंज हो जाती है। तब हम क्या करेंगे, जैसे फॉर एग्जांपल हम ले लें कि मान लिया हम ये एक सरफेस लेते हैं, ठीक है, और इससे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालते हैं, Electric Flux निकालते हैं। हमने सरफेस को ऐसे रखा, जरा समझिएगा एरिया एलिमेंट क्या होता है। एरिया एलिमेंट हमने कहा है कि इसके परपेंडिकुलर, अगर मैं इस सरफेस के बारे में बात करूं तो एरिया ऐसे होगा, इस सरफेस के बारे में बात करूं तो एरिया ऐसे होगा, इसकी बात करूं तो एरिया ऊपर की ओर होगा, इसकी बात करूं तो एरिया नीचे की ओर होगा, इसकी बात करूं एरिया इसकी ओर होगा, इसकी बात करूं तो एरिया इधर होगा। ठीक है, तो इसके कितने सरफेस हैं? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह सरफेस हैं। अब अगर इसको इलेक्ट्रिक फील्ड में रखते हैं और ऐसे इलेक्ट्रिक लाइंस गुजरती हैं इसमें, तो ये इलेक्ट्रिक लाइंस इस सरफेस के साथ कुछ और एंगल बनाएंगी, इसके साथ कुछ और बनाएंगी, इसके साथ कुछ और बनाएंगी, इसके साथ कुछ और, इसके साथ कुछ और, इसके साथ कुछ और बनाएंगी। अब हम क्या करें, तो हम क्या करेंगे कि इसके वो सरफेस चुन लेंगे जिनसे इलेक्ट्रिक फील्ड सेम एंगल बना रहा है। जैसे मान लिया इसके छह सरफेस हैं, तो अगर हमको निकालना है electric flux through any cuboid, electric flux through any cuboid, तो हम क्या करेंगे, इसको जो E डॉट डी एस आप लिख रहे थे या E D S cos theta लिख रहे थे आप और क्लोज इंटीग्रल कर रहे थे, तो चूंकि थीटा अलग-अलग सरफेस में अलग-अलग है, तो हम क्या करेंगे, पहले सरफेस के लिए लिख देंगे E D S cos theta plus दूसरे के लिए लिख देंगे E D S cos theta plus तीसरे के लिए लिख देंगे E D S cos theta plus चौथे के लिए लिख देंगे E D S cos theta plus पांचवें के लिए लिख देंगे E D S cos theta plus छठे के लिए लिख देंगे E D S cos theta. जितने भी सरफेस हैं उन सब के लिए आप लिख देंगे। कोशिश ये करेंगे कि भाई आप उस बॉडी को उतने सरफेस पे डिवाइड कर दो जिनसे इलेक्ट्रिक फील्ड सेम एंगल बनाता है। जैसे इस, इस सरफेस में बहुत सारे छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं, बहुत एरियाज हैं, छोटी एरिया ये, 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 हजारों एरिया हम डिवाइड कर सकते हैं, लेकिन पूरा का पूरा सरफेस इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ सेम एंगल बना रहा है, इसलिए हम इस पूरे सरफेस को एक मान लेते हैं, इसका पूरे का इंटीग्रेट कर देते हैं, सिग्मा निकाल लेते हैं। जरा समझिएगा। अब अगर हम बात करें, पर अब हम लिख नहीं रहे हैं, पहला सरफेस ले लें, तो इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे गया है अंदर की ओर, area vector बाहर की ओर है क्योंकि इस सरफेस के परपेंडिकुलर होगा, तो ई और थीटा के बीच एंगल कितना होगा, ई और डीएस के बीच में 180, तो कॉस 180 लिख देंगे। ये सरफेस ले लेंगे तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर निकला है और यही एरिया है, तो क्या लिख देंगे, थीटा 0 डिग्री। ये इलेक्ट्रिक फील्ड है और ये एरिया है 90, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये एरिया है 90, ये सब सरफेस 90 बनाएंगे, तो केवल ये सरफेस और ये सरफेस हमने लिया, रेस्ट में जीरो होगा। तो अगर कोई इरेगुलर शेप की बॉडी है, if a body which is placed <coughs> in the electric field is irregular shape body, then this is the way to find the electric flux. तो this is the electric flux, ठीक है। तो गॉस थ्योरम नेक्स्ट डे बात करेंगे। ये कंसेप्ट है आपका area vector का, solid angle का और electric flux का। थोड़ा इसको पढ़ लीजिएगा next in the next video. Okay.